कक्षा पाँच व आठ की अमूल्यांकित उत्तर पुस्तिकाओं के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए RSK पोर्टल अपडेट किया गया है। जैसे हम देखें, इस बार जो प्रोसेस है, सबसे पहले हेड वैल्यूअर को जो अमूल्यांकित उत्तर पुस्तिकाएँ हैं वो ऑनलाइन इशू करना है। इसके उपरांत जो मूल्यांकन करता है वो इन उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन करेंगे और इनके प्राप्तांकों की ऑनलाइन प्रविष्टि RSK पोर्टल पर करेंगे। और चूँकि पहली बार प्रोसेस हो रही है तो इसमें कुछ तकनीकी समस्या आ सकती है, लेकिन इसे अपडेट किया जा रहा है। जैसे हम RSK पोर्टल पर बात करें कि यदि ऑनलाइन आंसर कॉपी डिस्ट्रीब्यूट करते समय कोई त्रुटि हो जाए तो इसे भी आप सुधार सकते हैं। साथ ही डिस्ट्रीब्यूशन के भी जो ऑप्शन है इसे कुछ चेंज किया गया है। जैसे हम देखें आंसर शीट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इस पर हम क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के उपरांत थोड़ी प्रोसेस होती है और एक नया पेज हमारे सामने आ जाता है, जहां से हमें सबसे पहले तो जो जनशिक्षा केंद्र है वो सिलेक्ट करना होता है। इसके पश्चात जो परीक्षा केंद्र है वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं और परीक्षा केंद्र सेलेक्ट कर लेने के उपरांत जो मूल्यांकन करता है उनका नाम हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं कि किस मूल्यांकनकर्ता को हमें कॉपी इशू करना है। अब यहाँ पर जो अपडेट किया गया है RSK पोर्टल पर, इसे हम देख लेते हैं। जैसे हमने मूल्यांकनकर्ता का नाम सेलेक्ट किया, अब यहाँ पर आप देखेंगे कि रोल नंबर लिखे हुए हैं। रोल नंबर फ्रॉम मतलब यहाँ से रोल नंबर टू यहाँ तक, इतने रोल नंबर की कॉपी हम संबंधित जो मूल्यांकन करता है इन्हें इशू कर रहे हैं। अब इसमें जो परिवर्तन हुआ है कि यहाँ पर आप जो रोल नंबर है इसे चेंज कर सकते हैं। पहले रोल नंबर हम चेंज नहीं कर सकते थे। जैसे हम देखें रोल नंबर फ्रॉम, मान के चलते हैं कि जो वैल्यूअर हमने इसमें सेलेक्ट किए हैं इन्हें 001 से 030 तक कुल 30 कॉपियां इशू करना चाह रहे हैं। तो आपको करना क्या है, 001 तो यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर सिंपली आपको 030 कर देना है। तो इस प्रकार से 30 कॉपी जो है संबंधित मूल्यांकनकर्ता को इशू हो जाएगी। अब इसके उपरांत 30 से आगे हमें जो कॉपी इशू करना है तो यहाँ पर आपको चेंज करना होगा। अब यहाँ पर आपको लिखना होगा 031, 31 से लेके जहाँ तक आप कॉपी देना चाह रहे हैं, मान के चलते हम 60 तक कॉपी देना चाह रहे हैं तो 60 यहाँ पर कर दें और जो नेक्स्ट मूल्यांकन करता है उनका नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और ऐड पर क्लिक करना है। तो इस प्रकार से जो रोल नंबर है इसे आप एडिट कर सकते हैं, जो कि एक नया अपडेट RSK पोर्टल पर दिया गया है। अब बात करते हैं कि यदि वितरण के समय ऑनलाइन जब हमने डिस्ट्रीब्यूट किया उस समय यदि कोई त्रुटि हो जाए तो इसे कैसे सुधारें। तो इसके लिए आप देखेंगे कि जिन्हें हमने डिस्ट्रीब्यूट किया है उनका नाम नीचे आ जाता है। आपको सिंपली एडिट जो पेंसिल का आइकॉन बना है इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के उपरांत आप देखेंगे कि इसमें एक पॉपअप मैसेज आ जाएगा जहां से हम करेक्शन कर सकते हैं। अपडेट के इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको रोल नंबर यहां से चेंज करके अपडेट कर लेना है। जितनी कॉपी आपने इन्हें इशू किया होगा उतनी कॉपी उतने यहाँ पर आपको डिजिट फिल करना है और अपडेट पर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से इनका जो अपडेशन है डिस्ट्रीब्यूशन का वो हो जाएगा। हालांकि इसमें अभी चूंकि नया कार्य है तो इसमें कुछ टेक्निकल फॉल्ट आ सकते हैं, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन इसमें सुधार हो जाएगा। सेकंड बात हम करते हैं कि यदि जो मूल्यांकन करता है इनके प्राप्तांकों की प्रविष्टि करते समय कोई त्रुटि हो जाए तो वे चिंता ना करें, क्योंकि प्राप्तांकों की प्रविष्टि के पश्चात यदि त्रुटि हुई है तो इनका रीचेक जो है हेड वैल्यूअर करेंगे और हेड वैल्यूअर चेक करने के उपरांत जहां पर त्रुटि हुई है उसे करेक्ट करेंगे और फाइनल जो लॉक है वो हेड वैल्यूअर के लॉगिन आईडी से ही किया जाएगा। तो चिंतित ना हो, चूंकि इसमें कुछ तकनीकी समस्या आ सकती हैं, कुछ छोटी मोटी समस्याएं आ सकती हैं, तो आप टेंशन ना लें। इसमें अपडेट समय समय पर आ जाएगा जिसमें आप करेक्शन कर पाएंगे। ये थी RSK पोर्टल पर नए अपडेट के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।